सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं अशोक और स्वागत है बच्चों आपका MAGICAL CHEMISTRY में एक बार फिर से। सो बेटा देखिए, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं limiting reagent, जो कि बेटा some basic concept of chemistry का ही एक टॉपिक है और जुड़ा हुआ है ये स्टोइकियोमेट्रिक कैलकुलेशन से। और आज के लेक्चर में बेटा बहुत ही बेहतरीन एग्जांपल्स के थ्रू और कुछ बहुत ही इजी ट्रिक्स के थ्रू देखेंगे कि कैसे आप limiting reagent के बड़े से बड़े क्वेश्चन को विद इन टू स्टेप क्या करेंगे, आसानी से कम से कम समय में सॉल्व कर लेंगे। सो बच्चों शुरू करते हैं, limiting reagent होता क्या है। जैसा कि नाम बता रहा है बेटा limiting reagent, आपको सबसे पहली बात यह बता दूं बेटा कि रिएजेंट का मतलब भी क्या होता है, रिएक्टेंट ही होता है। अगर आपने कोई केमिकल रिएक्शन कराना शुरू किया है तो अगर दो रिएक्टेंट लिए बेटा ए प्लस बी, सो इन्हीं में से एक को आप क्या नाम देते हैं, रिएजेंट नाम दे देते हैं, और एक को नाम देते हैं सबस्ट्रेट। अब कब सबस्ट्रेट कब रिएजेंट कहेंगे इसकी बात अलग है, ये आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे। बट अभी इतना जान लीजिए कि limiting reagent कहिए चाहे लिमिटिंग रिएक्टेंट कहिए, रिएक्टेंट को ही रिएजेंट कहा जाता है। क्लियर है? सो बेटा शुरू करते हैं कि limiting reagent होता क्या है। अगर आपने कोई केमिकल रिएक्शन करानी शुरू की तो रिएक्शन के दौरान जो रिएक्टेंट पहले खत्म हो गया, रिएक्शन के दौरान जो रिएक्टेंट पहले खत्म हो गया, पहले कंज्यूम हो गया, उसी रिएक्टेंट को हम नाम देंगे limiting reagent. क्यों लिमिटिंग नाम देते हैं? क्यों? क्योंकि वो खत्म हो जाएगा तो प्रोडक्ट का फॉर्मेशन भी क्या होगा, रुक जाएगा। क्योंकि वो रिएक्टेंट जो पहले खत्म होता है वो प्रोडक्ट फॉर्मेशन को लिमिट कर देता है, रोक देता है, उसके बाद प्रोडक्ट नहीं बनेगा। इसीलिए बेटा उस रिएक्टेंट को, उस रिएक्टेंट को क्या नाम देते हैं, limiting reagent. और जो दूसरा बचा हुआ रह जाता है उसको नाम देते हैं एक्सेस रिएजेंट चाहे excess reactant. So definition wise देखें बेटा तो क्या होता है, the reactants which consume first is called limiting reagent and the other remaining reactant is called excess reagent. अच्छा बेटा इसको बहुत ही इजीली समझने के लिए आप एक सीधा सा एग्जांपल ले सकते हैं। सपोज करो बेटा कि आपने क्या लिया कि लॉक लिया है यानी ताला लिया है और चाबी लिया यानी की, और आपने लिया क्या है, सपोज करिए आपने लॉक लिया है बेटा और क्या लिया है, की लिया है, और आपको क्या करने हैं, रूम लॉक करने हैं। और लॉक आपने कितना लिया है, टेन, और की कितना लिया है आपने फाइव, तो आप कितने रूम को लॉक कर पाएंगे? ऑब्वियस सी बात है कितने रूम को लॉक करेंगे आप, एज यूजुअल फाइव रूम को ही लॉक कर पाएंगे। अगर इसमें देखा जाए बेटा तो दस लॉक थे, पांच की थी, तो पांच की है तो की पहले खत्म हो गई, तो की यहां पर क्या हो जाएगी, limiting reagent हो जाएगी, और लॉक क्या हो जाएगा बेटा यहां पर एक्सेस रिएजेंट हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरीके से केमिकल रिएक्शंस में भी एग्जांपल होते हैं। बट एक चीज और बता दूं बेटा, आप कभी भी केवल अमाउंट देखकर नहीं बता सकते हैं कि यही limiting reagent है और यही एक्सेस रिएजेंट है।
इसके लिए आपको कंपेयर करना पड़ेगा, उस इक्वेशंस की कंडीशन देखनी पड़ेगी कि रिएक्टेंट ए का कितना अमाउंट रिएक्टेंट बी के साथ रिएक्ट कर रहा है। जैसे एक बात समझिए, मैं यहाँ पर कंडीशन लगा दूँ कि आप एक की को आप किसमें यूज करते हैं, थ्री लॉक में यूज कर सकते हैं। याद रखिए, अगर मैं कंडीशन लगा दूँ कि एक की को आप थ्री लॉक में यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पर बेटा टोटल की कितनी की तरह बिहेव करेंगे, फिफ्टीन की की तरह काम करेंगे। यानी अगर एक चाबी को आप तीन ताले में यूज कर पा रहे हैं तो टोटल ये कितने तालों को लॉक लगाएगा बेटा, ये टोटल पंद्रह तालों को लॉक लगा देगा। बट हमारे पास लॉक कितने हैं, केवल टेन। तो यहाँ पर चाबी कितनी की तरह बिहेव की, पंद्रह चाबियों की तरह, और यहाँ पर लॉक कितने हो जाएँगे, दस। तो इन दिस केस लॉक क्या होगा, पहले खत्म हो गया। यानी मेरे कहने का मतलब यह है कि आप केवल रिएक्टेंट का अमाउंट देख के नहीं बता सकते हैं कि कौन limiting reagents है, कौन एक्सेस रिएजेंट है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, उस केमिकल रिएक्शन को कंपेयर करना पड़ेगा कि इस रिएक्शन के दौरान रिएक्टेंट ए रिएक्टेंट बी के साथ कितने अमाउंट में रिएक्ट कर रहा है, उसके हिसाब से हम पता लगाएँगे कि इस limiting reagents कौन सा है। अगली बात बेटा समझिए, इस limiting reagents में जो क्वेश्चन आते हैं वो कैसे आते हैं, सीधे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। साथ ही साथ किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आपको पूछ देगा कि बताइए limiting reagents कौन सा है, आपको पूछ देगा बताइए एक्सेस रिएजेंट कौन सा है, remaining amount of excess reagent कौन सा है, कितना बचेगा, और पूछ देगा कितना अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बना। इन सारे सवालों के जवाब के लिए बेटा हम लोग सीधे अब एक क्वेश्चन पर आते हैं और क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे और कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन आपको बता दूँ बेटा, the first and last condition for the limiting reagent question कि आपको इक्वेशन आनी चाहिए और इक्वेशन को बैलेंस करनी आनी चाहिए। बिना इक्वेशन को बैलेंस किए हुए बेटा आप limiting reagents के क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाएँगे, काफी मुश्किल हो जाएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहली और आखिरी शर्त क्या है बेटा limiting reagents के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कि आपको वो इक्वेशन बैलेंस करनी पड़ेगी। और बैलेंस करने के बाद बेटा मैं यहाँ पर आपको दो सटीक मेथड बता रहा हूँ कि जिससे आप limiting reagents का कोई भी बड़ा से बड़ा क्वेश्चन डाटा चाहे जिस फॉर्मेट में दिया हो बड़े आसानी से क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो बेटा मेथड कौन से हैं, एक पहला मेथड हम बात करेंगे किसका, यूनिटरी मेथड, और दूसरा मेथड बेटा हमारा मोल रेशियो। देखिए मैं जब स्टोइकियोमेट्री पढ़ा रहा था तो वहीं पर बताया था कि मोल रेशियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कई जगहों पर। सो बेटा शुरू करते हैं सीधे एक क्वेश्चन को लेकर यहाँ पर, ठीक है ना। और मैंने क्वेश्चन क्या लिखा बेटा और कैसे इसको सॉल्व करेंगे, आप बहुत ध्यान से इसको देखते रहिए बेटा और अपने दिल में दिमाग में बैठाते रहिए ताकि दोबारा इस टॉपिक को पढ़ने की कोई जरूरत ना पड़े। जैसे क्वेश्चन दिया बेटा, अच्छा देखो बेटा, ये जब क्वेश्चन देगा तो क्वेश्चन में रिएक्टेंट का मोल दे सकता है, रिएक्टेंट का नंबर दे सकता है, रिएक्टेंट का वॉल्यूम दे सकता है, रिएक्टेंट का मास दे सकता है। तो आपको Depending on the given data कौन सा सटीक मेथड ये लगाना पड़ेगा, और मैं बता रहा हूं आपको कौन कौन से मेथड है इसको सॉल्व करने के लिए, ठीक है। सो चलिए बेटा देखते हैं क्वेश्चन में क्या कह रहा है। कह रहा है कि 4 mole of nitrogen reacts with 6 mole of hydrogen to produce ammonia. Fine, क्या पता करने के लिए कह रहा है? ए limiting reagent पूछ रहा है, limiting reagents क्या होगा। बी पूछ रहा है remaining amount of the excess reagent, और सी पूछ रहा है कि amount of product form. So बेटा इन तीनों सवालों के जवाब को बड़ी आसानी से हम लोग यहाँ पर निकालेंगे। देखो बेटा, जैसा कि मैं पहले ही बता दिया कि अगर आपको limiting reagents के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो पहली और आखिरी शर्त यह है कि आपको एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखने आनी चाहिए, यानी केमिकल इक्वेशन लिखने के बाद उसको बैलेंस करना ही पड़ेगा। बैलेंस इसलिए करना पड़ेगा बेटा क्योंकि आपको यहाँ पर कंपेयर करने की जरूरत पड़ती है। और बैलेंस करने के बाद बेटा हमारे पास स्पेशली दो मेथड हैं, एक है मोल रेशियो और एक होता है यूनिटरी मेथड। यूनिटरी मेथड का मतलब आप जानते हैं कंपेयर करना कि इतने रुपए में इतना आम तो इतने रुपए में कितना आम, बिल्कुल वैसे ही। और बेटा मोल रेशियो कैसे अप्लाई करेंगे मैं पहले ही बता चुका हूं अपने लेक्चर्स में, जब स्टोइकियोमेट्रिक पढ़ रहे थे बेटा, कि मोल रेशियो लगाना है तो क्या करेंगे, आपको क्या पता होना चाहिए कि number of moles of reactant to their stoichiometric coefficient, यानी कि रिएक्टेंट चाहे प्रोडक्ट के नंबर ऑफ मोल को अगर उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड कर देते हैं तो क्या आ जाता है, मोल रेशियो आ जाता है। और बेटा खास बात यह है कि किसी भी केमिकल रिएक्शन में mole ratio of all the reactant and product क्या होता है, बिल्कुल इक्वल होता है। इन दो बातों को ध्यान रखना है बेटा। और अगर डाटा हमारा मोल में दिया है तो अगर हम मोल रेशियो लगाएंगे तो बहुत आसानी से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। हालांकि आप यूनिटरी मेथड से भी कर सकते हैं, बट मोल रेशियो आपको क्या करेगा, काफी इजी वे प्रोवाइड करेगा। करते हैं बेटा इसको। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्या लिखा, इसके लिए एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिख दी, N two plus three S two, और ये क्या बन गया बेटा, ये बन गया two N H three, two N H three. अच्छा, यहां पर स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या है बेटा, 1, यहां पर क्या है 3, और यहां पर कितना है 2। देखिए आप मोल रेशियो का यूज करके इन तीनों सवालों का जवाब बहुत आसानी से निकालेंगे बेटा। कैसे, अगर मैं मोल रेशियो लिखूं बेटा तो अगर limiting reagents पता करना है तो आपको कुछ काम नहीं करना है, केवल मोल रेशियो निकाल लेना है। जिसका मोल रेशियो कम आएगा दोनों रिएक्टेंट में से बेटा, वही क्या हो जाएगा, limiting reagents. यानी आपको क्या निकालना है, मोल रेशियो निकालना है, और जिसका मोल रेशियो कम आएगा वही क्या होगा, limiting reagents. सो अगर मैं मोल रेशियो किसका लिखूं बेटा, यहां पर मोल रेशियो ऑफ नाइट्रोजन लिखता हूं। सो नाइट्रोजन के मोल कितने दिए हैं यहां पर, 4, और स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है बेटा, 1, यानी कितना हो जाएगा 4/1, वैल्यू कितनी आ जाएगी 4। अगर मैं दूसरा रिएक्टेंट कौन सा है, हाइड्रोजन, इसका मोल रेशियो लिखूं बेटा तो इसको मैं क्या लिख दिया, एट is Mole ratio of hydrogen. So hydrogen के मोल को इसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करते हैं बेटा, वही क्या कहलाता है, मोल रेशियो। हाइड्रोजन का मोल कितने दिए हैं, 6, यानी कितना करेंगे हम लोग, 6 डिवाइड कितना होगा, 3, आंसर कितना आ गया, 2। अगर इन दोनों में देख रहे हो बेटा, सो ये मोल रेशियो की वैल्यू क्या कम है, यानी यही क्या हो जाएगा हमारा एल आर हो जाएगा limiting reagent. क्लियर है? यानी काम क्या करना, सुनो बेटा, आपको कहीं पर भी अगर limiting reagents पता करना है और मोल की जानकारी दिया है तो आसान होता है, किस लिए, कैसे करेंगे, आप मोल रेशियो निकाल लीजिए और मोल रेशियो निकालने के बाद जिसका मोल रेशियो कम आएगा बेटा वही क्या कहलाएगा आपका limiting reagent. जैसे हमने मोल रेशियो किसका निकाला, नाइट्रोजन का, और मोल रेशियो क्या होता है, नंबर ऑफ मोल डिवाइड क्या होगा इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, और इसके लिए वैल्यू कितनी आ गई, चार बटे एक यानी फोर अपॉन वन आ गया। और यहाँ पर मोल रेशियो जब मैंने हाइड्रोजन का लिखा तो हाइड्रोजन के मोल कितने थे बेटा, 6 एंड 6 डिवाइड कितना होगा, 3। सो यहाँ पर मोल रेशियो दोनों रिएक्टेंट का निकाल के हम कंपेयर कर लेंगे, जिसका मोल रेशियो कम आएगा बेटा वही क्या हो जाएगा limiting reagent. यानी मिल गया हमारा limiting reagents. ये मिल गया हमारा पहले सवाल का जवाब, that is S two is limiting reagent. अब बेटा आते हैं दूसरे सवाल के जवाब की तरफ। अब यहां से हमारा रास्ता और आसान हो जाता है। सपोज करिए कि इसके मोल को हमने एन वन माना, इसके मोल को एन टू माना और इसके मोल को हमने एन थ्री मान लिया बेटा। इसलिए क्योंकि अब हमको अमाउंट की जानकारी लेनी है, कितना प्रोडक्ट बना और कितना रिएक्टेंट कंज्यूम हुआ। सो बेटा अभी आपसे बात हुई मेरी कि किसी केमिकल रिएक्शन में जब मोल रेशियो निकालते हैं तो mole ratio of all the reactant and product हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। यानी कि इसका मोल रेशियो इक्वल टू इसका मोल रेशियो इक्वल टू इसका मोल रेशियो होगा कि नहीं। काम क्या करना है बेटा, जो limiting reagents था उसका मोल रेशियो जो पता करना है उसके मोल रेशियो के साथ कंपेयर कर लीजिए। अगर आपको ये पता करना है कितना अमाउंट आप रिएक्टेंट कंज्यूम हुआ तो आपको limiting reagents और रिएक्टेंट जो कंज्यूम हुआ बेटा उसके साथ आप मोल रेशियो लगा दीजिए। अगर आपको ये पता करना है कितना अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट बना तो limiting reagents और प्रोडक्ट के साथ आप मोल रेशियो लगा लीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा। सो एक चीज क्लियर है कि limiting reagents क्या हो गया हमारा, ये हो गया। अब limiting reagents मेरा हमारा ये है, तो मैं दूसरे यानी कि क्वेश्चन नंबर ये हो गया और ये बी हो गया, मैं बी की तरफ चलता हूँ। बी के लिए क्या है बेटा कि remaining amount of excess reagent, काम क्या करना है आपका लिमिटिंग और इसके साथ क्या लगा देंगे आप मोल रेशियो, और यहां से आपको ये मिल जाएगा कितना अमाउंट कंज्यूम हो गया। अब कितना अमाउंट कंज्यूम हो गया बेटा आपको, उसके बाद कितना आपने लिया था माइनस कर देंगे, आपको क्या मिल जाएगा रिमेनिंग अमाउंट। जैसे बेटा देखो यहां पर मैंने क्या कर लिया, इसके लिए मैंने लिख दिया एन वन अपॉन, भाई ये limiting reagents था ये पता करना, N one upon one equal कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा N two upon three. So N two कितना हमने लिया था बताइए, नंबर ऑफ मोल 6 था तो सिक्स बाई थ्री यानी एन वन इक्वल कितना हो जाएगा six by three that is equal to two mole. यानी बेटा समझ लो, यानी कितना खर्चा हुआ, ये हमारा जो हमने एक्सेस रिएजेंट लिया था वो खर्चा कितना हो गया, यहां से दो मोल कंज्यूम हो गया और हमने लिया कितना था, टोटल चार मोल लिया था। पहले तो ये पता कर लिए कौन सा limiting reagents था, उसके साथ बेटा मोल रेशियो लगा दिए और मोल रेशियो लगाने के बाद हमको ये पता चल गया कितना रिएक्शन में ये एक्सेस वाला कंज्यूम हुआ है और जितना कंज्यूम हो गया, जितना लिया था माइनस कर देंगे, आपको क्या मिल जाएगा, कितना बचा हुआ है। हमने एन वन दो मोल कंज्यूम करा दिया, लिया कितना था चार मोल, तो रिमेनिंग अमाउंट कितना बचा बच्चों बताओ, दो मोल, यानी कि remaining amount equal to four minus two equal कितना हो जाएगा, टू मोल बच जाएगा। अब आते हैं बेटा देखो तीसरे सवाल के जवाब की तरफ। तो ये कहता है कि अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म। तो मैं आपको बार-बार एक चीज कह रहा हूं बेटा कि limiting reagents अगर आपको पता चल गया तो उसी के मोल रेशियो को जो पता करना है उसके मोल रेशियो के साथ कंपेयर कर दीजिए। यानी अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म, तो यहां पर क्या लिखेंगे, ये एन टू अपॉन इसके लिए कितना लिखेंगे थ्री इक्वल कितना हो जाएगा बोले बेटा, ये एन थ्री बाई कितना हो जाएगा टू। तो एन टू किसका था, ये हाइड्रोजन जो limiting reagents था उसका मोल, मोल था, और इसके मोल रेशियो को लिख लेंगे हम कैसे, एन टू इक्वल कितना बोले बेटा, ये आ गया सिक्स बाई थ्री इक्वल कितना हो जाएगा एन थ्री बाई टू। अच्छा बेटा इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूं मैं। अब एन थ्री निकालना है, यानी एन थ्री यानी number of mole of product कितना बचा, so N three equal to simply क्या करेंगे, यहां पर आ गया सिक्स इंटू टू डिवाइड कितना होगा बोले बेटा थ्री, और ये कितना आ जाएगा बोलो थ्री टू जा सिक्स, यानी क्या आएगा फोर मोल हमारा क्या बन गया बेटा, ये अमोनिया बन गया। यानी आप ध्यान से समझिए इसको करना क्या था बेटा, सुन लीजिए। किसी भी limiting reagents के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे आसान तरीका है कि उसका मोल रेशियो निकाल लीजिए। अगर आप मोल रेशियो निकाल लेते हैं बेटा, और मोल रेशियो क्या होता है, ये एक रेशियो होता है number of moles of the reactant और प्रोडक्ट टू their stoichiometric coefficient. अगर मोल रेशियो रिएक्टेंट का आप निकालते हैं बच्चों, तो जिसका मोल रेशियो जितना कम आएगा वही क्या आएगा, उसका limiting reagents हो जाएगा। और वहीं से हमको बाकी सारे सवालों की जानकारी मिल जानी है, कितना प्रोडक्ट बना बेटा और कितना रिएक्टेंट कंज्यूम हुआ। तो limiting reagents के मोल रेशियो को आपको जो पूछा है उसके मोल रेशियो के साथ क्या करना है, कंपेयर कर लेना, आपको आंसर मिल जाएगा। यहां पर क्लियर है बेटा, क्लियर है? सो बेटा देखिए अब हम लोग अगले सवाल की तरफ चलते हैं। क्या कह रहा है कि three mole of magnesium reacts with two mole of oxygen to produce MgO, magnesium oxide. Find Limiting reagent, remaining amount of the excess reagent and the amount of product form. देखिए मैं फिर से वही बात कहूंगा बेटा कि अगर मोल की सीधी जानकारी दिया हुआ है तो आप limiting reagents के कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सीधे आप क्या लगा दीजिए, मोल रेशियो लगा दीजिए। जैसे बेटा, और एक पहली और लास्ट कंडीशन हमको पता ही है कि अगर आप limiting reagents के क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहते हैं तो जो इक्वेशन है वो शुड बी बैलेंस्ड। तो पहले हम क्या लिखते हैं, एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिख लेते हैं। ये कह रहा है बच्चों कि ये मैग्नीशियम Mg रिएक्ट करता है O2 के साथ, तो क्या बन जाता है, ये बनता है MgO। बैलेंस कर लिया, 2 हो गया, यहाँ पर 2 हो गया बेटा। ये बैलेंस करना आसानी से आप जानते हैं। अब अगर इन तीनों सवालों के जवाब में पहले सवाल के जवाब की तरफ आते हैं बेटा, करा limiting reagents, तो करना क्या है, सीधे मोल रेशियो पता कर लीजिए। मोल रेशियो क्या है बेटा, इसका मोल, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, इसका मोल, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, जिसका मोल रेशियो कम आएगा वही क्या होगा, limiting reagents. यानी अगर मैं लिखूं बेटा पहले सवाल की तरफ इसके अगर आए, सो क्वेश्चन नंबर वो ए जो है ये क्या हो जाएगा, मोल रेशियो ऑफ Mg, ये कितना हो जाएगा, कितना मोल दिया है बेटा, ये दिया है 3 मोल और स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 2 हो गया, ये हो गया 1.5। और यहां पर मैं ऑक्सीजन के लिए लिखूं मोल रेशियो ऑफ O2, तो कितना हो जाएगा, इसका मोल दिया है 2 और बेटा इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है 1, आंसर आ गया कितना 2। सो यहां पर बेटा देखो ये Mg का जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट और इसके मोल का जो रेशियो था यानी मोल रेशियो ये कितना था 1.5, इसका कितना है 2, ये क्या होगा हमारा limiting reagents. बस कुछ सोचना ही नहीं है। अब बाकी इन दोनों सवालों के लिए बेटा जो हमारा limiting reagents है उसी के मोल रेशियो को बाकी इन दोनों को जो भी पता करना है उनके मोल रेशियो के साथ कंपेयर कर देना है। यानी बेटा लेट की इसको पता करना है तो इसको एन वन मान लिया, इसको एन टू और इसको एन थ्री मान लिया। मैं अब सीधे दूसरे सवाल के जवाब की तरफ चलता हूं बेटा। कह रहा है रिमेनिंग अमाउंट ऑफ एक्सेस रिएजेंट, यानी इतना तो तय हो गया बेटा कि आपका Mg एक limiting reagents है और ऑक्सीजन का एक एक्सेस रिएजेंट है, ठीक है। अब पूछ रहा है कि ये कितना रिमेनिंग बचा, बचा हुआ अमाउंट कितना है, तो अगर हमको ये पता चल जाए कितना कंज्यूम हो गया तो कितना बचा है आसानी से मिल जाएगा। देखो बच्चों, सो कितना कंज्यूम हो गया ये पता करने के लिए आप इस limiting reagents का इस एक्स के साथ क्या कर लीजिए, आप मोल रेशियो निकाल लीजिए। यानी आपका क्या हो जाएगा, यहां पर मैंने एन वन डिवाइड टू इक्वल जो पता करना है बेटा, ये एन टू डिवाइड कितना हो जाएगा, वन है, क्योंकि इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन है। सो यहां से क्या हो गया बेटा, एन वन इसका मोल कितना दिया था हमको, मोल रेशियो पता है एम जी का थ्री बाई टू हो गया, यानी ये कितना हो गया थ्री बाई टू और इक्वल कितना एन टू पता करना था एन टू। सो यहां से बच्चों अगर सीधे देखें सो एन टू इक्वल कितना आ गया बोले बेटा, ये आ जाएगा वन पॉइंट फाइव मोल आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव मोल। यानी कि हमने कितना लिया था, टू मोल लिया था ऑक्सीजन, टू मोल ऑक्सीजन में से कितना मोल ऑक्सीजन खर्चा हो गया वन पॉइंट फाइव मोल। सो रिमेनिंग क्या हो जाएगा बेटा, रिमेनिंग इक्वल कितना हो जाएगा, अगर हम बात करते हैं two minus one point five equal to zero point five mole, यानी इतना क्या हो गया हमारा बचा रह जाएगा क्या चीज, ऑक्सीजन। क्लियर है। अब हम आते हैं तीसरे सवाल के जवाब की तरफ, और तीसरा सवाल बेटा आसानी से हम लोग सॉल्व कर लेंगे। कैसे, अगर हम क्या करते हैं कि इस limiting reagents का हम जो अमाउंट पता करना उसके साथ क्या लिख दें बेटा, मोल रेशियो, यानी जो लिमिटिंग है उसको चुन लीजिए और जो पता करना उसके साथ मोल रेशियो आप सेट कर लीजिए। सो अभी क्या करेंगे, इसका इसके साथ, यानी बेटा थर्ड के लिए, यानी कि आंसर इसका पता करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, at is N one divide two हो जाएगा, इक्वल टू कितना हो गया, ये हो गया N three N one divide two और क्या होगा बेटा एन थ्री डिवाइड कितना हो जाएगा हमारे पास, ये टू आ गया। और एन वन कितना दे के रखा था बताइए, एन वन मोल यानी मैग्नीशियम का है जो ऑलरेडी इसका मोल कितना दे के रखा था थ्री बाई टू होगा इसका मोल रेशियो, यानी कितना हो जाएगा थ्री बाई टू, ये पता करना है एन थ्री बाई टू लिख दिए। और एन थ्री इक्वल कितना मिल गया बेटा, ये मिल गया three into two by two equal कितना होगा थ्री मोल हमारा क्या बन गया, एम जी ओ बन गया हमारा। सो देखो बेटा बड़े आसानी से हम किसी भी limiting reagents के सवाल को उसका मोल रेशियो यूज करके आसानी से सारे सवालों के जवाब को हम निकाल सकते हैं। ठीक है, सो नोट कर लो बेटा, क्लियर है। सो चलिए बच्चों हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं। क्या कह रहा है, कह रहा है thirty six gram of magnesium react with forty gram of oxygen to produce MgO। कह रहा पता करिए limiting reagent, remaining amount of excess reagent and the amount of product form. So बच्चों अगर यहां पर देखा जाए तो इस सवाल में और पहले के सवाल में क्या अंतर था। पहले वाले क्वेश्चन में डायरेक्टली क्या दे रहा था, मोल दे रहा था, तो वहां पर मोल रेशियो को अप्लाई करना काफी आसान होता था। मोल रेशियो अप्लाई करके जिसका मोल रेशियो कम आता था बेटा उसको हम क्या कह देते थे, limiting reagents. बट देखिए यहां पर ग्राम अमाउंट दिया है मोल रेशियो यहां पर भी अप्लाई कर लेंगे हम लोग, बट एक कंडीशन क्या है बेटा कि अगर मोल रेशियो से इजी कोई मेथड मिल जाए इसको सॉल्व करने का, तो यहां पर हम उस मेथड के थ्रू जाएंगे। देखिए अगर मोल रेशियो अप्लाई करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इस गिवन अमाउंट से इनके नंबर ऑफ मोल पता करना पड़ेगा, फिर इस स्टोइकियोमेट्री के साथ डिवाइड करके मोल रेशियो और जिसका कम आएगा आप क्या ले लेंगे उसको limiting reagent, और उसके हिसाब से बाकी सारे सवाल सॉल्व कर लेंगे। बेटा मेरे ख्याल से जो सटीक तरीका होता है, अगर मोल के अलावा कोई फॉर्मेट दिया है, ग्राम दे दिया है, नंबर दे दिया है, वॉल्यूम दे दिया है, तो इसके लिए यूनिटरी मेथड बेस्ट है। कैसे बेटा, आपको क्या करना है, एज यूजुअल एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिख लेनी है। अब उस बैलेंस केमिकल इक्वेशन को ये मास का फॉर्मेट अगर दिया है तो इसका मास वाले स्टोइकियोमेट्री लिख लेना है। यानी ये क्या करेंगे, ये हो गया हमारा, बेटे बेटा सूख गया, <laughs> इंतजार करते करते सूख गया बेटा, इसीलिए देखिए ये एक सीख देता है कि बहुत देर तक किसी का इंतजार नहीं करना चाहिए, इंतजार करेंगे तो सूख जाएंगे बेटा, ठीक है। सो इंतजार करने से बचिए बेटा, आगे बढ़िए, ठीक है। नहीं अबे मत कह देना कि मैं भी सूख गया हूं, ऐसा नहीं है बेटा, ठीक है। सो बेटा देखिए नए मार्कर की जरूरत थी, थोड़ा सूख गया था बेचारा, है ना। सो यहां पर क्या होगा बेटा, ये हम देखेंगे तो 48 ग्राम मैग्नीशियम कंप्लीटली रिएक्ट करने के लिए आपको क्या चाहिए, 32 ग्राम ऑक्सीजन चाहिए ना, तब जाके क्या होगा हमारा ये 80 ग्राम क्या बन गया हमारा एमजीओ बन के तैयार होगा। सो अगर हम कंपेयर कर लें बेटा कि अगर 48 ग्राम को कंप्लीटली खत्म करने के लिए 32 ग्राम क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, तो 36 ग्राम को खत्म करने के लिए कितना ऑक्सीजन चाहिए। और आप ऐसे कंपेयर करते हो तुरंत आपको मिल जाएगा कि कौन पहले खत्म हो जाएगा। देखना चाहेंगे? देखो बेटा अभी मैंने क्या किया, मैं एक ही तरफ चलता हूं, मैं कंपेयर करता हूं। सुनो बच्चों, चाहे तो आप 48 को 32 के साथ कंपेयर कर लीजिए कि 48 ग्राम पूरी तरीके से खत्म होने के लिए 32 ग्राम चाहिए, तो इसको 36 ग्राम को खत्म करने के लिए कितना ग्राम चाहिए, तब भी आपको limiting reagents मिल जाएगा बेटा। चाहे आप ऑक्सीजन के साथ कंपेयर कर लेंगे कि 32 ग्राम ऑक्सीजन कंप्लीटली रिएक्ट करता है 48 ग्राम मैग्नीशियम के साथ, तो 40 ग्राम ऑक्सीजन कितने के साथ रिएक्ट कर जाएगा, तब यहां से भी आपको क्या मिल जाएगा, limiting reagents मिल ही जाना है, है कि नहीं। तो हम दोनों में से किसी को कंपेयर कर सकते, ठीक है। अब बेटा देखिए इन कंपैरिजन में, हाँ एक चीज है, limiting reagents की जानकारी इन दोनों में से कोई कंपैरिजन दे देगा, बट बेटा एक कंपैरिजन इन दोनों में से कोई ऐसा होगा जो इन सारे सवालों की जानकारी दे देगा। अब वहां पर हमको एक बार थोड़ा चेक करना पड़ेगा, अगर पूछा है limiting reagents कौन सा है तो आप इन दोनों में से किसी के साथ कंपेयर कर लेंगे, 100% आपका आंसर दे देगा। अदरवाइज आगे बढ़ना है तो इन दोनों में से कोई एक कैलकुलेशन ऐसा है बेटा जो पूरी जानकारी देगा और एक थोड़ा सा बस यहीं तक रुक जाता है कि limiting reagents कौन सा है। ट्राई करते हैं बेटा। देखो मैंने क्या कह दिया कि यहां पर as 48 gram Mg reacts कितने के साथ बोलो बेटा, 32 ग्राम O2 के साथ। इसलिए बच्चों कितना लिया था हमने, 36 ग्राम, 36 ग्राम Mg रिएक्ट्स। ये कितने के साथ रिएक्ट कर जाएगा बच्चों, 32 इंटू कितना हो जाएगा, 36 डिवाइड कितना होगा बेटा बोलो, 48, और ये इक्वल कितना आ गया, कितना 8 6 जा कितना हो गया 48, और 8 4 जा ये हो गया बेटा, और ये कितना हो जाएगा 6, यानी 24 ग्राम O2 के साथ रिएक्ट कर जाएगा बच्चों। समझ लो, हो गया ना कहानी क्लियर। यानी देखो 36 ग्राम, 36 ग्राम मैग्नीशियम को पूरी तरीके से रिएक्ट कराना है तो हमको 24 ग्राम क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। कहने का मतलब ये 36 ग्राम पूरा खत्म हो गया, बट ऑक्सीजन कितना खत्म हुआ, केवल 24 ग्राम। हमने लिया कितना था, 40 ग्राम लिया था बेटा, तो रिमेनिंग कौन बचेगा हमारा, ऑक्सीजन, और खत्म कौन सा हो जाएगा, मैग्नीशियम। यानी बेटा here Mg will be the limiting reagent and O2 will be the excess reagent. Clear है? यानी पहले सवाल का जवाब मिल गया, that is Mg is LR, ये limiting reagents हो गया बेटा, ठीक है। अब बेटा देखो मैं दूसरे सवाल के जवाब की तरफ चलता हूं। दूसरा क्वेश्चन ये कह रहा है कि remaining amount of excess reagent, ये क्लियर है बेटा? सो देखो बेटा, जैसा मैंने वादा किया था कि आप दो स्टेप में limiting reagents के सवाल सॉल्व करेंगे, तो सुन लीजिए। पहला स्टेप क्या था बेटा, एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखनी है। दूसरा स्टेप क्या है, कंपेयर कर लेना है। दो स्टेप हुआ ना, पहला स्टेप एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखा, दूसरा क्या लिखा, कंपेयर किया। कंपेयर क्या किया बेटा कि अगर 48 ग्राम रेट करता है 32 ग्राम के साथ, तो गिवन 36 ग्राम कितने के साथ रेट कर जाएगा, आपका आंसर आ गया 24 के साथ। हो गया ना limiting reagents का सवाल। विद इन 5 सेकेंड में बेटा इसको सॉल्व कर लेंगे हम लोग। So depending on the nature of the question, आप कहां पर यूनिटरी मेथड लगाएंगे और कहां पर आप मोल रेशियो लगाएंगे, यहां पर थोड़ा सोचना है। क्लियर है, समझे बच्चों? सो बेटा देखिए अब बी की तरफ आते हैं। कह रहा है कि remaining amount of the excess reagent. अरे यार 24 ग्राम खर्चा हो गया तो कितना बचा 40 ग्राम में से, हो गया कि नहीं? यानी कि remaining amount of excess reagent equal to कितना हो गया, ये हो गया बच्चों हमारा कितना आ गया, 40 माइनस 24 इक्वल टू 16 ग्राम आ गया, 16 ग्राम आ गया कि नहीं? अब प्यारे बच्चों एक चीज बताओ, सी वाला हो गया amount of product formed, amount of product form बेटा, तो एक चीज बताओ, इस रिएक्शन में कौन कितना खर्चा हुआ? 36 ग्राम पूरी तरीके से मैग्नीशियम खर्चा हो गया, यानी 36 ग्राम क्या खर्चा हो गया मैग्नीशियम, प्लस ये ऑक्सीजन कितना खर्चा हुआ, आपके सामने 24 ग्राम खर्चा हो गया था ना, यानी कितना हुआ 24, ये कितना आ गया बेटा बता, ये आ गया हमारा 60 ग्राम एमजीओ बन के तैयार। सो बेटा देखो इस तरीके से मैं आपको क्या कह रहा था कि हमारे पास दो मेथड है, शुरू में बात हो चुकी थी बेटा, किस कौन कौन से मेथड, एक था यूनिटरी मेथड, दूसरा था मोल रेशियो। जहां पर मोल दिया है बेटा मोल रेशियो लगा काम चला लो। अरे यार जहां पर हमारा ग्राम दिया है इसका यूनिटरी मेथड कंपेयर करने के लिए, और दूसरी तरफ बेटा सुनो बच्चों, देखो बेटा किसी भी limiting reagent के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए केवल दो स्टेप काफी हैं। पहला स्टेप क्या है बेटा, सबसे पहले हमको एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिख लेनी है और दूसरा स्टेप गिवन अमाउंट को कंपेयर कर लेना है। मैंने इसके लिए बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखी और इसके मास को लिखा कि इस 48 ग्राम को पूरी तरीके से खत्म करने के लिए 32 ग्राम चाहिए, तो इस क्वेश्चन में 36 ग्राम को खत्म करने के लिए कितना ग्राम चाहिए, एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिख लेनी है, पहला स्टेप। दूसरा क्या कर लेना, कंपेयर कर लेना है कि अगर इतना ग्राम रिएक्ट करता है इतने के साथ तो गिवन अमाउंट कितने के साथ रिएक्ट कर जाएगा। तो यहां से बेटा आपको क्या मिल जाएगा, limiting reagent. So in this question ये ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, एक्सेस रिएजेंट, और मैग्नीशियम क्या होगा, limiting reagent. ठीक है बच्चों। सो बच्चों देखो इसको नोट करिए, फिर अगले सवाल की तरफ चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं बेटा, देखो मैंने आपसे बताया कि इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, हम मोल रेशियो से सॉल्व करेंगे। कैसे देखो देख लेते हैं बेटा, बाई मोल रेशियो। अब मोल रेशियो से कैसे सॉल्व करें, सुनो बच्चों, इसके लिए हमको मोल पता करना पड़ेगा। यानी मैंने क्या कह लिया, मोल ऑफ एमजी इक्वल कितना हो जाएगा, 36 डिवाइड कितना होगा 24 इक्वल टू 1.5 मोल आ गया बेटा, है कि नहीं? <laughs> है कि नहीं? चलो <clears throat> है ना बेटा, है कि नहीं? अरे बोलोगे यार, चलो ठीक है। चलो बेटा ये है, अब आगे आते हैं बेटा, देखो ये हो गया, अब इसकी बात करते हैं, ठीक है ना। मोल ऑफ O2, oxygen का मोल कितना हो गया बोलो बेटा, ये हो गया 40 और ये हो गया कितना 32, इक्वल कितना हो गया बोलो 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 बोलो, नहीं बोलोगे यार, 5 और कितना हो गया 4, यानी कि 1.25 मोल। ये मोल आया है, ये अभी नहीं आया है हमारा मोल रेशियो। अब मोल रेशियो जब निकालेंगे बेटा, now mole ratio of MG, MG का मोल रेशियो कितना हो गया प्यारे बच्चों, ये इसका मोल कितना हो गया 1/5, और बेटा यहां से कितना ले लेंगे इसका stoichiometric coefficient 2, that is 0.75, और बेटा आ गया मोल ratio of O2। सो प्यारे बच्चों कितना हो गया, ऑक्सीजन का मोल देखो कितना हो गया, 1.25 डिवाइड कितना हो गया बोले बेटा, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1, सो वैल्यू कितनी आ गई 1.25। तो प्यारे बच्चों यहां से भी देखो मैग्नीशियम क्या हो गया, कम आया कि नहीं गया, वो limiting reagents होगा कि नहीं होगा। बाकी बेटा उसी तरीके से सारे कैलकुलेशन करके मास में हम कन्वर्ट कर लेंगे, क्योंकि आपको पता है कि एक मोल का मास कितना होता है, तो जितना मोल आएगा उसका मास कितना होगा। क्लियर है कि नहीं? तो बेटा इस क्वेश्चन को हमने क्या किया, दोनों तरीके से सॉल्व किया। कैसे, इसके एक यूनिटरी मेथड से, कंपैरिजन मेथड से, और दूसरा क्या होगा बेटा इसका मोल रेशियो। क्लियर है बच्चों? अब नोट कर लो बेटा, ठीक है। सो बच्चों देखो अब ये अगले सवाल में क्या कह रहा है, यहाँ पर देखिए ना मोल लिया है ना मास लिया है, सीधे इसके वॉल्यूम के साथ आपका क्वेश्चन पूछ दिया है। सो इसको बड़ी आसानी से हम लोग सॉल्व कर लेंगे। कैसे, क्या कह रहा है कि 10 ml of nitrogen and 25 ml of hydrogen at same temperature and pressure are allowed to react to give NH3। Predict limiting reagent, volume of NH3 produce. So जैसा बच्चों मैं लास्ट क्वेश्चन में भी यही बताया कि अगर सीधे मोल की जानकारी दिया रहता तो वहां पर मोल रेशियो लगा क्वेश्चन को सॉल्व करना काफी आसान होता है। बट अगर मोल के अलावा आपको नंबर दिया है, वॉल्यूम दिया है, मास दिया है, तो वहां पर इजी होता है कि आप कंपैरिजन मेथड लगा दीजिए, यूनिटरी मेथड लगा दीजिए। आपको काम क्या करना होता है, एक बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन लिखेंगे हम लोग बेटा, उसके बाद कितना वॉल्यूम कितने वॉल्यूम के साथ कंप्लीटली रिएक्ट कर जा रहा है, तो गिवन वॉल्यूम कितने के साथ रिएक्ट करेगा कंपेयर कर लेंगे, हमारा आंसर मिल जाएगा। कैसे देखे बच्चे, इस तरीके से। कैसे बेटा, मैंने लिखा यहां पर यह आ गया N two plus three H two और क्या बन गया बेटा, ये बन गया two N H three. Clear है, ये सभी जानते हैं बेटा। अब अगर इसके वॉल्यूम को लेकर क्वेश्चन बना है तो यहां पर इसकी वॉल्यूम वाले स्टोइकियोमेट्री लिख लेते हैं। और एक बात और समझिए, अगर ये लीटर में रहता तो बेटा तो लीटर में, ये एमएल में दिया है तो बेहतर होगा कि एमएल में लिखें, हमारा कंपैरिजन आसान होगा। जैसे बेटा इसको कहेंगे ये एक मोल है, यानी वैसे तो 22.4 लीटर है, अदरवाइज एमएल में देखा जाए तो कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा 22,400 एमएल। कहेंगे ना कि इसका 22,400 एमएल यानी कि इसका 1 मोल इसके 3 मोल के साथ, यानी किसके साथ, 3 इंटू 22,400 एमएल के साथ क्या करता है बेटा, रिएक्ट करता है पूरी तरीके से। बात समझिए, हमको इस बैलेंस केमिकल इक्वेशन से ये पता चल गया कि इसका वन मोल इसके थ्री मोल के साथ, यानी इसका बाईस दशमलव चार लीटर इसके थ्री यानी कि तीन गुणे बाईस दशमलव चार लीटर के साथ रिएक्ट करता पूरी तरीके से। यहां पर मैंने इसको एमएल में ले लिया है क्योंकि यहां पर डाटा एमएल में दिया है बेटा। सो क्या कहेंगे कि twenty two four hundred M L, ये चिपक जा रहा है यार, अच्छा नहीं लग रहा, बहुत चिपकना अच्छा, अच्छा नहीं होता है, तो चिपक जाएगा ना पूरा मामला खराब कर देगा, तो बहुत दूरी बना के ही थोड़ी रखनी है बेटा, समझो। चलो ध्यान दो बेटा, ये क्या करना है बेटा, इतना क्या आ जाएगा, ये एमएल अपनी अलग पहचान बनानी है, बस बात खत्म। ये क्या हो गया बेटा, ये इतना एमएल के साथ, यानी कि इसका बाईस हजार चार सौ एम एल इसके three into twenty two four hundred M L यानी तीन गुणे बाईस हजार चार सौ एम एल के साथ पूरी तरीके से रेट करता है। तो इसका गिवन अमाउंट कितने अमाउंट के साथ रेट कर जाएगा, मैंने क्या बताया, चाहे इसको इसके साथ कंपेयर कर लो, चाहे इसके उसके साथ कंपेयर कर लो। अब बेटा इस सॉल्यूशन के लिए मैं क्या कर रहा हूं, मैं अब दूसरे को पहले के साथ कंपेयर कर रहा हूं। हालांकि आंसर आपको दोनों देगा बेटा, आप इसके वॉल्यूम के साथ इसको कंपेयर कर लीजिए, चाहे इसके वॉल्यूम के साथ इसको कंपेयर कर लीजिए। हाँ, बट एक उनमें से कोई पूरी जानकारी दे देगा और एक बस इतनी जानकारी देगा कौन सा limiting reagent है। सो बेटा जैसे मान लो मैंने इसको क्या ले लिया, S three into twenty two four hundred M L, क्या थी बेटा, एस टू रेट्स कितने के साथ बताओ बेटा, ये हो गया twenty two four hundred M L N two के साथ। इसलिए हमने लिया कितना है बच्चों, ट्वेंटी फाइव एम एल, इसलिए twenty five M L S two कितने के साथ रेट करेगा, दो ले बेटा, twenty two four hundred into twenty five divide कितना हो गया है, ये three into twenty two four hundred, यार तो सारी कहानी खत्म खत्म, यानी कितना आ गया ट्वेंटी फाइव बाई थ्री, ये कितना हो जाएगा एट, एट पॉइंट कितना हो गया, आठ त्रिक चौबीस कितना हो गया, थ्री थ्री लगभग आएगा इतने एम एल के साथ। अब मेरी बात समझो बच्चों, ये क्या कह रहा है कि अगर 25 एम एल हाइड्रोजन को पूरी तरीके से खत्म करना है तो यहां पर नाइट्रोजन कितना खत्म हो रहा है, केवल 8.33 एम एल खत्म हो रहा है। इसका मतलब नाइट्रोजन बचा रहेगा कि नहीं, क्यों, क्योंकि हमने लिया कितना था बेटा बताओ, 10 एम एल लिया था, 10 एम एल से कितना खर्चा हो गया 8.33 एम एल, तो इतना बच गया। मतलब एन टू अगर हमारा क्या है, एक्सेस है, तो यहां पर बेटा एच टू क्या होगा, limiting reagent. क्लियर है, यानी इसके 25 एम एल को टोटली खत्म करने के लिए केवल 8.33 एम एल क्या चाहिए हमको, नाइट्रोजन चाहिए। सो ये पहले खत्म हो जाएगा, ये नाइट्रोजन बचा रह जाएगा। सो यहां पर क्या हो गया बच्चों, हाइड्रोजन एक limiting reagent हो गया। That is S two is L R. आते हैं क्वेश्चन नंबर बी पर। ये बेचारा कह रहा है बेटा, क्या कह रहा है कि volume of N S three produce. यार बात समझो, मैं एक चीज कह रहा था मोल रेशियो में भी कि अगर लिमिटिंग मिल गया तो ये कितना खर्चा हुआ इसके साथ कंपेयर करके, चाहे कितना बना इसके साथ कंपेयर करके हम आंसर निकाल सकते हैं। अब यहीं से निकाल लीजिए कि अगर बेटा three into twenty two four hundred M L ये पूरी तरीके से खत्म होता है तो कितना बनता है, two into twenty two four hundred M L ये बन के तैयार होता है कि नहीं, यानी दो मोल बन रहा है ना। यानी बेटा यहाँ पर एम एल में लिया three into twenty two four hundred M L, three mole, ये टू मोल बना रहा है। एक मोल का वॉल्यूम कितना होता है बाईस दशमलव चार लीटर, जिसको एम एल में लिया कितना होता है बाईस हजार चार सौ एम एल। यानी बेटा इसका three into twenty two four hundred M L पूरी तरीके से खर्चा होके ये two into twenty two four hundred M L बनाता है कि नहीं। तो बेटा इतना खर्चा हो के कितना बना लेगा, क्लियर है कि नहीं। देखो बेटा कैसे करेंगे, एज कितना कह रहा है three into twenty two four hundred M L जो एस टू था प्रोड्यूस कितना बना रहा है आपके सामने है ना, two into twenty two four hundred M L N S three बना लेता है। इसलिए बेटा हमारे पास क्या था, कितना खर्चा हुआ था पच्चीस एम एल, इसलिए क्या हो जाएगा twenty five M L S two produce. मैंने एज यूजुअल बार बार बताया बेटा कि अगर इस तरीके की कैलकुलेशन है सीधे नीचे वाले को ऊपर के साथ मल्टीप्लाई, ऊपर वाले के साथ डिवाइड, यानी कितना हो जाएगा two into twenty two four hundred into twenty five divide कितना हो गया ट्वेंटी फाइव पर गया, ये कितना हो गया three into twenty two four hundred, खत्म खत्म, यानी ये तो कितना आ गया, ये आ गया बेटा पचास बटे कितना आ गया तीन, यानी कि fifty by three that is equal to cut पीट के कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा बेटा सिक्सटीन पॉइंट कितना आ जाएगा six six M L N S three बन के तैयार हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं यार? देखो बेटा ये रहा हमारा limiting reagents का कॉन्सेप्ट और इसके सवालों को सॉल्व करने का तरीका। सो अगर समराइज करते हैं बच्चों तो limiting reagents के क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो बेहतरीन तरीके हैं, एक है यूनिटरी मेथड और एक क्या है बेटा मोल रेशियो। तो यूनिटरी मेथड कहां पर लगाएंगे, जहां पर बेटा आपके लिए ग्राम दिया हो, एमएल दिया हो, नंबर दिया हो। मोल रेशियो आसान वहां पर होता है जहां पर सीधे मोल दिया हो। हालांकि आप इन दोनों का यूज करके किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बेटा। अब आप चुन लिए क्या आपके लिए आसान है। ठीक है बच्चों। सो बच्चों आज के लिए बस इतना ही रुकेंगे हम लोग, और ये खत्म होता है हमारा limiting reagents. किसी बच्चों को कोई डाउट है बेटा तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है बेटा। Thank you बच्चों, मिलते हैं अगली क्लास में। ठीक है बेटा।